नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study IQ GK पर। आज मैं आपके लिए 1000 General Science के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पार्ट 10 वीडियो लेकर आया हूं। मैं आपको हर पार्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट General Science के क्वेश्चन करवा रहा हूं। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो और इसके सभी पार्ट आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस बल के कारण नदी के पानी में बहाव होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी, घर्षण बल। घर्षण बल को हम फ्रिक्शनल फोर्स भी बोलते हैं। घर्षण बल को हम क्या बोलते हैं? Frictional force. और इसी बल के कारण नदी के पानी में बहाव होता है। फ्रेंड्स, अगर आप घर्षण बल नहीं होगा ना नदी के पानी में, तो जो नदी का पानी है फ्रेंड्स वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, वो एक जगह ही रुका रहेगा। लेकिन घर्षण बल होने के कारण नदी के पानी में बहाव होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। भौतिकी की किस शाखा में अति सूक्ष्म कणों की चाल का अध्ययन किया जाता है? सही आंसर है इसका option B, quantum mechanics. Quantum mechanics भौतिकी की वह शाखा है जिसमें अति सूक्ष्म कणों की चाल का अध्ययन किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, पृथ्वी का पलायन वेग, पलायन वेग को हम एस्केप वेलोसिटी भी बोलते हैं, कितना होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड। पृथ्वी का जो पलायन वेग होता है यानी एस्केप वेलोसिटी होता है वो 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, यहाँ पे ना वर्ड आया है पलायन वेग। पलायन वेग जिसे कि हम एस्केप वेलोसिटी भी बोलते हैं, फ्रेंड्स ये एक ऐसा वेग होता है, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट जो होता है अगर पृथ्वी से अगर हम पलायन वेग से ऊपर की तरफ भेजते हैं तो वो कभी भी पृथ्वी पर वापस नहीं आएगा। ठीक है, ये आपने याद रखना है। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाता है कि किसी ऑब्जेक्ट को पृथ्वी से 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड से ऊपर की तरफ फेंका गया है, वह पृथ्वी पर कब वापस आएगा? तो इसका जो सही आंसर होगा कभी नहीं आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन दोनों तरीके से एग्जाम में पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री का सिर पीछे की ओर झुक जाता है, इसका कारण क्या है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी, गति का जड़त्व। गति का जड़त्व जो होता है ये इसका कारण है। जब भी कोई ट्रेन फ्रेंड, जब भी आप ट्रेन में बैठे होते हो, ट्रेन आगे की तरफ चलती है, आपको पीछे की तरफ यानी जो आपका सर है पीछे की तरफ झुक जाता है, इसका कारण क्या होता है? गति का जड़त्व। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो गति का जड़त्व नियम है ये किसने दिया था? तो फ्रेंड्स आपका आंसर होगा जो न्यूटन वैज्ञानिक थे, यहाँ पे लिख देता हूँ, न्यूटन जो वैज्ञानिक थे इन्होंने गति का जड़त्व नियम दिया था। फ्रेंड्स यहाँ पे जो वर्ड जड़त्व है इसे हम इनर्शिया भी बोलते हैं, यहाँ पे लिख देता हूँ, इसे हम इनर्शिया भी बोलते हैं। और फ्रेंड्स आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो न्यूटन वैज्ञानिक थे इन्होंने गति के तीन नियम दिए थे। पहला, दूसरा और तीसरा। आपसे एग्जाम में ये पूछा जाता है कि न्यूटन का वह कौन सा नियम है जिसे कि गति का जड़तम नियम भी बोलते हैं, तो आपका आंसर होगा जो न्यूटन का प्रथम नियम था फ्रेंड्स उसे हम गति का जड़तम नियम भी बोलते हैं, यानी जड़त्व का नियम भी बोलते हैं। ये भी आपने याद रखना है। और मैंने आपको बताया एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री का सर पीछे की ओर झुक जाता है, इसका कारण क्या है? न्यूटन का प्रथम नियम। ये भी इसका आंसर होगा, न्यूटन का प्रथम नियम के कारण, या बोल सकते हो गति का जड़त्व के कारण। यहाँ पे लिख देता हूँ फ्रेंड्स, आप नोट्स नोट्स बनाते रहो, न्यूटन का प्रथम नियम भी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, माप की कौन सी इकाई को 0.39 से गुना करने पर इंच प्राप्त होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी सेंटीमीटर। सेंटीमीटर को फ्रेंड जब भी आप 0.39 से गुना कर दोगे तो जो आपके पास रिजल्ट आएगा वो इंच में आएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग गया होगा, सभी क्वेश्चन जो आपके मैं लेकर आया हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट लेकर आया हूँ, एग्जाम ओरिएंटेड है और एग्जाम लेवल के क्वेश्चन है सारे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, टैकियान जिसे कि टैकियान से क्या तात्पर्य होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, प्रकाश की गति से तीव्र गति वाले कण। प्रकाश की गति से तीव्र गति वाले कण को हम टैकियान बोलते हैं। ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। और फ्रेंड्स प्रकाश की गति आप सभी को पता है कितना होता है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। ठीक है फ्रेंड्स, ये भी आपने याद रखना है। अगर हम किलोमीटर में बात करें, थ्री इंटू टेन की पावर फाइव किलोमीटर पर आर। ठीक है फ्रेंड्स, मीटर पर सेकंड में होता है थ्री इंटू टेन की power eight metre per second, kilometre per hour में होता है थ्री इंटू टेन की पावर फाइव किलोमीटर पर आवर। ये भी आपने याद रखना है। और टैकियान मैंने आपको बताया प्रकाश की गति से तीव्र गति वाले कण को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है इसमें science का। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पहले से आता है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो मेरे आंसर बताने से पहले। क्वेश्चन क्या है हमारा, समान गति से जा रहे हवाई जहाज से यदि एक बम नीचे गिराया जाता है तो बम के नीचे पहुंचने तक हवाई जहाज की स्थिति क्या होगी? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, बम के ठीक ऊपर। फ्रेंड देखो क्वेश्चन हमें ये कह रहा था कि एक हवाई जहाज जा रहा है, ठीक है, और हवाई जहाज से बम हवाई जहाज से एक बम को नीचे गिराया जाता है, तो जब बम ज़मीन पे पहुंचेगा तब उस टाइम हवाई जहाज कहाँ पर होगा? तो फिर ज़्यादातर लोग ये सोच रहे होंगे कि बम गिरा कि जैसे ही बम नीचे गिराएगा तो हवाई जहाज़ बहुत आगे निकल जाएगा, ठीक है, लेकिन ये इसका आंसर नहीं होगा। इसका आंसर ये होगा फ्रेंड, जब बम जो है ज़मीन पे पहुँचेगा ना तो जो हवाई जहाज़ होगा ठीक इसके ऊपर होगा। फोटो बना के मैं आपको समझाता हूँ। सपोज करो फ्रेंड्स ये जहाज़ है, ठीक है, ये जहाज़ है, ठीक है, कुछ इस प्रकार का जहाज़ है, बस मैं आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ, ठीक है। यहाँ से फ्रेंड जब भी बम नीचे गिराया जाएगा ना, ठीक है, तो ये बम ना पैराबोलिक पाथ फॉलो करेगा। कैसा पाथ फॉलो करेगा? पैराबोलिक, ठीक है, मतलब इस तरह का पाथ ये फॉलो करेगा। मतलब जैसे ही बम जमीन पे पहुंचा तो जो हवाई जहाज होगा फ्रेंड्स ठीक इसके ऊपर होगा, ठीक है, मतलब इस जगह पे होगा। तो इसलिए हमारा क्वेश्चन का जो आंसर हुआ वो हुआ बम के ठीक ऊपर। आपने ये नहीं सोचना है कि जैसे ही बम नीचे गिराया बम नीचे चला गया और हवाई जहाज आगे चला गया, ये कंसेप्ट गलत है। इसमें पैराबोलिक पाथ फॉलो होता है, जैसे ही बम जमीन पर पहुँचा हवाई जहाज ठीक इसके ऊपर पहुँच जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमारे क्वेश्चन का आंसर था और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। एक व्यक्ति स्थिर जल में नाव में खड़ा है, यदि वह किनारे की ओर चले तो नाव डैश। सही आंसर है इसका किनारे से दूर बढ़ेगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है इसमें, मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। क्वेश्चन क्या कहता है कि फ्रेंड्स एक कोई स्थिर जल है, ठीक है, स्थिर जल के बीच में एक नाव खड़ा है, ठीक है, नाव में एक व्यक्ति भी है, ठीक है, एक व्यक्ति भी है। और क्वेश्चन ये कहता है कि यदि एक व्यक्ति स्थिर जल में नाव में खड़ा है, यदि वह किनारे की ओर चले तो नाव डैश। तो सही आंसर होगा किनारे से दूर बढ़ेगी, जो नाव होगा वो किनारे से दूर बढ़ेगी। ठीक है, इसके पीछे फ्रेंड जो कंसेप्ट होगा ना वो होगा न्यूटन का जो तीसरा नियम है, यहाँ पे लिख के बताता हूँ, न्यूटन का जो तीसरा नियम है, ठीक है, न्यूटन का तीसरा नियम क्या था, वो था क्रिया प्रतिक्रिया। ठीक है, प्रतिक्रिया। तो फ्रेंड देखो, जब ये इंसान आगे को बढ़ेगा ना, अब ठीक है, मतलब क्रिया क्या कर रहा है, आगे को कर रहा है, मतलब आगे को बढ़ रहा है, लेकिन फ्रेंड जो बल लगेगा ना वो पीछे की तरफ लगेगा। इस वजह से फ्रेंड जैसे ही वो आगे बढ़ेगा जो नाव है वो पीछे की तरफ खिसकता जाएगा। इसलिए हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हुआ, किनारे से दूर बढ़ेगी। और इसके पीछे कंसेप्ट कौन सा यूज हुआ, न्यूटन का तीसरा नियम। ठीक है, यह भी आपने याद रखना है। ये क्वेश्चन एग्जाम में फ्रेंड्स ऐसे भी पूछा जाता है कि एक स्थिर व्यक्ति जल में नाव में खड़ा है, यदि वह किनारे की ओर चले तो नाव किनारे से दूर बढ़ती है, ये किस कारण से होता है? तो आपका आंसर होगा न्यूटन का जो तीसरा नियम है, जिसे कि हम क्रिया प्रतिक्रिया भी बोलते हैं, इस कारण से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, जल का अधिकतम घनत्व क्या होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ध्यान से इसका आंसर आपने मुझे बताना है। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन बी 277 केल्विन पर। जल का जो अधिकतम घनत्व होता है फ्रेंड्स वो 277 केल्विन पर होता है। अगर हम बात करें सेल्सियस स्केल पे तो आप सभी को पता है कहाँ पर होता है, 4 डिग्री सेल्सियस पे, 4 डिग्री सेल्सियस पे। ठीक है, लेकिन हमारा आंसर यहाँ पे केल्विन पे था, इसलिए आंसर क्या हुआ, 277 केल्विन हुआ। अब 277 केल्विन कैसे हुआ आपको ये पता होना चाहिए फ्रेंड्स। देखो 0 डिग्री सेल्सियस जो होता है ना फ्रेंड्स, ये किसके बराबर होता है, 273 केल्विन के बराबर होता है। ठीक है, अब जीरो को मुझे 4 करना है, ठीक है, तो मैं इसमें भी 4 जोड़ूंगा तो कितना आएगा, 277 केल्विन। तो ये मेरा आंसर आ गया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये कंसेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर सेल्सियस में पूछा जाए तो चार डिग्री सेल्सियस पे जल का घनत्व अधिक होता है, अगर केल्विन में पूछा जाए तो दो सौ सतहत्तर केल्विन पे सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। लोलक, जिसे कि हम पेंडुलम भी बोलते हैं, कि कलावधि किस पे निर्भर करती है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए, लंबाई पर। लोलक घड़ियां जो होती है ना फ्रेंड्स, यानी पेंडुलम घड़ियां जो होती है, उसकी जो कलावधि होती है यानी टाइम पीरियड जो होता है वो उसकी लंबाई पर निर्भर करता है। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है, ठीक है, आपने याद रखना है, लंबाई पर निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। लोलक घड़ियां गर्मियों में क्यों सुस्त हो जाती है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, लोलक की लंबाई बढ़ जाती है। फिर देखो लोलक घड़ियां क्या होती है, यानी पेंडुलम वॉच क्या होता है। आपने फ्रेंड्स कुछ घड़ियां देखी होंगी, ठीक है, इसके नीचे फ्रेंड्स इस तरह का ना पेंडुलम लगा होता है, ठीक है, जो इस तरफ जाता है और इस तरफ जाता है। तो फ्रेंड्स ये जो चीज़ होती है ना, इसी को हम पेंडुलम बोलते हैं। तो हमसे ये यानी पेंडुलम बोलते हैं या बोल सकते हो इसको हम लोलक बोलते हैं। तो क्वेश्चन हमसे ये पूछा गया था कि लोलक घड़ियाँ गर्मियों में क्यों सुस्त हो जाती है, तो उसका सही आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, ये जो लोलक होता है ना, गर्मियों में क्या होता है, एक्सपेंड हो जाता है, मतलब इसकी लंबाई बढ़ जाती है, जिससे इकाई दोलन में लगा हुआ समय बढ़ जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये भी आपने याद रखना है। और आपसे एग्जाम में फ्रेंड्स ये पूछा जाता है कि जो लोलक घड़ियाँ होती है ना, इनकी जो स्पीड होती है वो तेज़ कब होती है, तो आपका आंसर होगा ठंडियों में होती है। ठंडियों में क्यों होती है फ्रेंड्स? ठंडियों में लोलक की जो लंबाई है थोड़ी सी कम हो जाती है, इस वजह से फ्रेंड्स जो घड़ियाँ, जो लोलक घड़ियाँ होती है ठंडियों में तेज चलती हैं। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो क्वेश्चन आया था ना कि लोलक की कालावधि यानी टाइम पीरियड किस पे निर्भर करता है, लंबाई पर निर्भर करता है, यानी कि ये जो लंबाई है ना फ्रेंड्स इस पर निर्भर करता है। अब आपको समझ में आ गया होगा क्यों करता है, क्योंकि ठंडियों में क्या होता है, छोटा हो जाता है ये, और गर्मियों में इसका साइज बड़ा हो जाता है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी बहुत अच्छा कंसेप्ट है। इसमें एक व्यक्ति चलती रेलगाड़ी में इंजन की ओर मुंह करके बैठा है, वह एक सिक्का उछालता है जो उसके पीछे गिरता है, तो रेलगाड़ी चल रही है। सही आंसर है इसका ऑप्शन डी, आगे गतिवर्धन के साथ। क्वेश्चन हमें ये कह रहा है कि फ्रेंड्स एक व्यक्ति ना चलती रेलगाड़ी में इंजन की तरफ मुंह करके बैठा हुआ है, ठीक है, और वो जैसे ही सिक्के को ना ऊपर उछालता है, जो सिक्का होता है ना फ्रेंड्स वो पीछे की तरफ गिरता है उसका। तो हमसे पूछ रहा है कि रेलगाड़ी कैसे चल रही होगी, तो फिर इसका आंसर होगा आगे गतिवर्धन के साथ, या बोल सकते हो फॉरवर्ड एक्सीलरेशन के साथ, फॉरवर्ड एक्सीलरेशन के साथ ट्रेन जो है वो चल रही है। एक्सीलरेशन यहाँ पे लेता हूँ एक्सीलरेशन के साथ ट्रेन चल रही है, आप बोल सकते हो आगे गतिवर्धन के साथ ट्रेन जो है वो चल रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, उतना ही रहेगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पानी के एक गिलास में, पानी का गिलास है, इसमें बर्फ का कोई टुकड़ा है, ठीक है, तो कहता है कि जब ये बर्फ का टुकड़ा है ना फ्रेंड्स पिघल जाएगा तो पानी का जो लेवल होगा उसमें क्या फ़र्क पड़ेगा, तो उसका सही आंसर क्या होगा, उतना ही रहेगा, ये आपने याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, फर्मी वह मात्रक है जो व्यक्त करती है। सही आंसर है इसका ऑप्शन डी लंबाई। फर्मी वह मात्रक है जो कि लंबाई को व्यक्त करती है, यह आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स ये लंबाई की सबसे छोटी इकाई होती है। और आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि जो एक फर्मी है इसकी वैल्यू कितनी होती है, तो फ्रेंड्स आपका सही आंसर होगा टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर। ठीक है, ये एक फर्मी की वैल्यू होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, इस क्वेश्चन को भी अपने ध्यान से समझना है। प्रकाश वर्ष क्या होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को हम प्रकाश वर्ष कहते हैं। और आपसे एग्जाम में फ्रेंड्स ये क्वेश्चन और ही पूछा जाता है कि प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है, तो आपका आंसर होगा प्रकाश वर्ष जो होती है ये दूरी की इकाई होती है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है। प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई होती है और प्रकाश वर्ष क्या होता है, तो ये आपका आंसर होगा प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को हम प्रकाश वर्ष कहते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट अट्ठाईस क्वेश्चन करवाने वाला हूँ डिटेल में। जब आपके ये अट्ठाईस क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, सभी क्वेश्चन एक बार फटाफट से रिवीजन भी करवाने वाला हूं, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद भी हो जाएं। और लास्ट में मैंने आपके लिए इन सभी क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट रखा है, टेस्ट आपने जरूर अटेम्प्ट करना है, टेस्ट ही आपको बेस्ट बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, यांत्रिक ऊर्जा की एसआई इकाई क्या होती है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी जूल। जूल जो होता है फ्रेंड्स ये यांत्रिक ऊर्जा की एसआई इकाई होती है। और मैंने आपको पहले ही बताया था फ्रेंड्स ऊर्जा की भी एसआई इकाई जूल ही होती है, लेकिन यहाँ पूछा गया था यांत्रिक ऊर्जा, तो उसका भी एसआई इकाई जो होता है वो जूल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, चंद्रमा की सतह से एक चट्टान को पृथ्वी पर लाया जाता है तब डैश। सही आंसर है ऑप्शन डी, इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं बढ़ेगा। फ्रेंड्स ये कंसेप्ट मैं आपको पहले भी समझा चुका हूँ कि द्रव्यमान जो होता है वो हर जगह समान रहता है, मतलब एक जैसा रहता है, ये कहीं पर भी चेंज नहीं होता। लेकिन बदलता क्या है, उसका भार बदलता है, जैसे कि हम वजन भी बोलते हैं और वेट भी बोलते हैं, मतलब वजन वेट भार एक ही चीज़ है, ये बदलता रहता है। ठीक है, अगर आप पृथ्वी पे फ्रेंड्स पोल पे जाओगे ना, या आप इक्वेटर पे जाओगे, वहाँ पे वजन में फ़र्क आ जाता है। ठीक है, लेकिन जो द्रव्यमान होता है फ्रेंड्स, आप कहीं पर भी चले जाओ, जिसे कि हम मास भी बोलते हैं, ये कहीं पर भी नहीं बदलता। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब डैश होता है। सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। साबुन का जो फ्रेंड्स बुलबुला होता है उसके अंदर का जो दाब होता है फ्रेंड्स, ये आपने ध्यान रखना है, वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। ये क्वेश्चन भी डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, जब कोई जहाज नदी से सागर में घुसता है तब।
सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, वह कुछ ऊपर उठता है। जब फ्रेंड्स कोई भी जहाज जो होगा ना, अगर नदी से वह सागर में घुसेगा तो उसका जो, तब वो फ्रेंड्स थोड़ा सा ना ऊपर को उठ जाता है। इसका फ्रेंड्स जो मेन कारण ये होता है ना फ्रेंड्स, जो जहाँ जो मतलब सागर होता है ना फ्रेंड्स, सागर जो होता है इसकी जो डेंसिटी होती है, सागर के पानी की जो डेंसिटी होती है यानी घनत्व होता है वो ज़्यादा होता है। इस कारण से वह पानी को ज़्यादा डिस्प्लेस करता है और जो जहाज होता है फ्रेंड्स थोड़ा सा ऊपर को उठ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, ताप बढ़ने के साथ द्रव्य की श्यानता पर क्या फर्क पड़ता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, घटता है। ताप बढ़ने के साथ फ्रेंड जो द्रव की श्यानता होता है उसको वो घट जाता है। श्यानता को हम विस्कोसिटी भी बोलते हैं, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। और ताप जैसे ही बढ़ेगा फ्रेंड्स जो विस्कोसिटी होगी किसी भी द्रव्य की वो कम हो जाएगी, ये भी आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार होता है डैश। सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, परिवर्तनशील होता है। जब कोई भी वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका जो भार होता है ना वो परिवर्तनशील होता रहता है, मतलब चेंज होता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, स्थिति विज्ञान निम्न में से किससे संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, विश्राम की स्थिति। स्थिति विज्ञान को हम स्टैटिक science भी बोलते हैं और ये विश्राम की स्थिति से संबंध रखता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया, इवन UPSC में भी पूछा गया क्वेश्चन है ये, और SSC में भी कई बार रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक अंतरिक्ष यान जो चक्कर लगा रहा है से एक सेब छोड़ा जाता है तो वह डैश। सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति में गतिमान होगा। एक अंतरिक्ष यान जो कि इसमें चक्कर लगा रहा है उसमें से अगर एक सेब को छोड़ा जाता है तो वह सेब पृथ्वी पर नहीं आएगा, ठीक है, वो क्या होगा, अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति में गतिमान रहेगा। फ्रेंड्स अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे UPSC, पीसीएस, SSC की, railway की, पटवारी की, स्टेट पुलिस एग्जाम की, CDS, nda, डिफेंस एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, सभी का science का जो सिलेबस होता है वो सेम रहता है। और मैं सभी क्वेश्चन आपके लिए अच्छे लेवल के लेके आया हूँ जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, लोहे की सुई पारे की सतह पर किस कारण से तैरती रहती है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी, पृष्ठ तनाव के कारण। पृष्ठ तनाव के कारण फिर जो लोहे की लोहे की जो सुई होती है ना वो पारे की सतह पर तैरती रहती है, ये भी आपने याद रखना है। और पृष्ठ तनाव को फ्रेंड्स हम सरफेस टेंशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सरफेस टेंशन भी बोलते हैं। इसी कारण से लोहे की सुई सुई जो है पारे की सतह पर तैरती रहती है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, मिट्टी का तेल पानी के ऊपर क्यों तैरता रहता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, कम घनत्व होने के कारण। कम घनत्व होने के कारण मिट्टी का तेल जो होता है पानी के ऊपर तैरता रहता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस प्रकार की विद्युत चुंबकीय तरंगों का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों। अवरक्त तरंगे जिसे कि हम इंफ्रारेड वेव्स भी बोलते हैं, अवरक्त तरंगे जिन्हें कि हम इंफ्रारेड वेव्स भी बोलते हैं, इनका ये ऐसी विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं जिनका प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है। फ्रेंड्स आपके घरों में अगर सीसीटीवी कैमरा लगा होगा, ठीक है, आप यहाँ पे देखना फ्रेंड्स छोटे छोटे से ना एलईडी टाइप के लगे होते हैं। फ्रेंड्स ये ये क्या होता है, ये इंफ्रारेड रेज ही निकालते हैं जो कि अंधेरे में भी वीडियो को कैप्चर करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स छोटी सी मेरी आप हेल्प कर देना। फ्रेंड्स मेरा एक ब्लॉगिंग चैनल है रवि एक्स वाई जेड ब्लॉग्स, ठीक है फ्रेंड्स, इसे प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड्स, ठीक है, शेयर भी ज़रूर कर देना। यहाँ पे आप मुझसे लाइव जुड़ सकते हो, Ravi X Y Z blogs, और मैं आपको बिल्कुल नॉन स्टॉप पढ़ा रहा हूँ, एक सेकंड भी आपका वेस्ट किए बिना। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कम से कम दस फ्रेंड के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। आसमान का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण। प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण जो आसमान का रंग होता है वो नीला दिखाई देता है। और फ्रेंड्स प्रकाश का प्रकीर्णन को हम स्कैटरिंग ऑफ लाइट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्कैटरिंग ऑफ लाइट भी बोलते हैं। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं और ये हमारा आखिरी क्वेश्चन है इस वीडियो का, इसके बाद सभी क्वेश्चन का रिवीजन है। वर्षा की बूंद गोलाकार क्यों होती है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, पृष्ठ तनाव के कारण, या बोल सकते हो due to surface tension. Surface tension के कारण जो वर्षा की बूंद होती है फ्रेंड्स वो गोलाकार होती है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 28 क्वेश्चन करवाए, उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब इस वीडियो का सबसे बेहतरीन पार्ट है रिवीजन, मतलब जितने भी क्वेश्चन करवाए हैं उनको मैं फटाफट से रिवीजन करवाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं रिवीजन फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, किस बल के कारण नदी के पानी में बहाव होता है? सही आंसर है घर्षण बल। नेक्स्ट क्वेश्चन, भौतिकी की किस शाखा में अति सूक्ष्म कणों की चाल का अध्ययन किया जाता है? आंसर है क्वांटम मैकेनिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, पृथ्वी का पलायन वेग जिसे कि हम एस्केप वेलोसिटी भी बोलते हैं कितना होता है? सही आंसर है 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री का सिर पीछे की ओर झुक जाता है, इसका कारण क्या है? सही आंसर है गति का जड़त्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, माप की कौन सी इकाई को 0.39 से गुना करने पर इंच प्राप्त होता है? सही आंसर है सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टैकियान से क्या तात्पर्य है? सही आंसर है इसका प्रकाश की गति से तीव्र गति वाले कण को टैकियान कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, समान गति से जो जा रहे हवाई जहाज से यदि एक बम नीचे गिराया जाता है तो बम के नीचे पहुंचने तक हवाई जहाज की स्थिति क्या होगी? आंसर है बम के ठीक ऊपर।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। एक व्यक्ति स्थिर जल में नाव में खड़ा है, यदि वह किनारे की ओर चले तो नाव डैश। सही आंसर है किनारे से दूर बढ़ेगी। फ्रेंड इसके बाद जो मैंने आपके लिए इन सभी क्वेश्चन का टेस्ट रखा है, टेस्ट आप जरूर अटेम्प्ट करना क्योंकि टेस्ट ही आपको बेस्ट बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जल का अधिकतम घनत्व कहाँ पर होता है? सही आंसर है 277 केल्विन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। लोलक घड़ियां गर्मियों में क्यों सुस्त यानी स्लो हो जाती है? सही आंसर है लोलक की लंबाई बढ़ जाती है जिस जिससे इकाई दोलन में लगा हुआ समय बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। एक व्यक्ति चलती रेलगाड़ी में इंजन की और मुंह करके बैठा है, वह एक सिक्का उछालता है तो जो उसके पीछे गिरता है, तो रेलगाड़ी चल रही है। आंसर है आगे गतिवर्धन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? आंसर है उतना ही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्मी वह मात्रक है जो व्यक्त करती है। आंसर है लंबाई। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। प्रकाश वर्ष होता है। आंसर है प्रकाश वर्ष एक वर्ष में चली गई दूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। यांत्रिक ऊर्जा की एसआई इकाई क्या होती है? आंसर है जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। चंद्रमा की सतह से एक चट्टान को पृथ्वी पर लाया जाता है तब डैश। आंसर है इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं बदलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब डैश होता है। आंसर है वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। जब कोई जहाज नदी से सागर में घुसता है तब डैश। आंसर है वह कुछ ऊपर उठता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। ताप बढ़ने के साथ द्रव्य की श्यानता पर क्या फर्क पड़ता है? आंसर है घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार होता है। आंसर है परिवर्तनशील। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्थिति विज्ञान निम्न में से किससे संबंधित है? आंसर है विश्राम की स्थिति से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक अंतरिक्ष यान जो चक्कर लगा रहा है से एक सेब छोड़ा जाता है तो वह डैश। आंसर है अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति में, उसी गति से गतिमान होगा। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, जो मेरा ब्लॉगिंग चैनल है फ्रेंड्स प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जरूर करिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आपको मेरा पढ़ाई हुआ पसंद आ रहा है, कंटेंट पसंद आ रहा है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। और ये ब्लॉगिंग चैनल जो है Ravi X Y Z blogs, इसे भी friends please share and subscribe जरूर करिएगा, मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लोहे की सुई पारे की सतह पर किस कारण से तैरती रहती है? आंसर है पृष्ठ तनाव के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, मिट्टी का तेल पानी के ऊपर क्यों तैरता है? आंसर है कम घनत्व होने के कारण।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं रिवीजन का। किस प्रकार की विद्युत चुंबकीय तरंगों का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? आंसर है अवरक्त तरंग, जिसे कि हम इंफ्रारेड वेव्स भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। आसमान का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? आंसर है प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं रिवीजन का, इसके बाद इन सभी क्वेश्चन का टेस्ट है, टेस्ट आपने जरूर अटेम्प्ट करना है। वर्षा की बूंद गोलाकार क्यों होती है? आंसर है पृष्ठ तनाव के कारण। फ्रेंड्स, पहले मैंने आपको 28 क्वेश्चन करवाए डिटेल में, फिर मैंने आपको 28 क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे। फ्रेंड्स, ये सबसे बेहतरीन तरीका था पढ़ने का, जिस तरीके से मैंने आपको पढ़ाया, पहले पढ़ाया फिर रिवीजन करवाया। अब इन अट्ठाईस क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर देना है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं टेस्ट। अगर फ्रेंड्स आपने सभी क्वेश्चन बाद में पढ़ने हैं तो मेरे वेबसाइट पर जाकर पढ़ सकते हो, W W W dot Ravi study I Q G K dot com है। स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप है मेरा seven eight one four three three double nine double nine, इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, ब्लॉगिंग चैनल है Ravi X Y Z blogs, current affair channel है current affairs by Ravi study I Q G K, इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली सुबह चार बजे वीडियो आती है, डिटेल वाला पीडीएफ दिया जाता है। टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हो, Ravi study I Q G K नाम से है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं टेस्ट। टेस्ट के लिए आपको all the best. First question है हमारा टेस्ट का, किस बल के कारण नदी के पानी में बहाव होता है? चार ऑप्शंस हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, आंसर आपने कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भौतिकी की शाखा में अति सूक्ष्म कणों की चाल का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम, पृथ्वी का पलायन वेग यानी एस्केप वेलोसिटी कितना होता है? नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम, एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री का सिर पीछे की ओर झुक जाता है, इसका कारण डैश है। आंसर आपने कमेंट करके बताना है। फ्रेंड्स अगर आपको ज़्यादा टाइम चाहिए वीडियो को आप पॉज कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, माप की कौन सी इकाई को 0.39 से गुना करने पर इंच प्राप्त होता है? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। टैकेयान से क्या तात्पर्य है? चार ऑप्शंस हैं, आंसर आपने कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं टेस्ट का, समान गति से जा रहे हवाई जहाज से यदि एक बम नीचे गिराया जाता है तो बम के नीचे पहुंचने तक हवाई जहाज की स्थिति क्या होगी? फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग गया होगा, सभी क्वेश्चन जो हैं बिल्कुल अच्छे लेवल के हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, I S, UPSC, PCS, SSC level के क्वेश्चन है सारे। नेक्स्ट हमारा, एक व्यक्ति स्थिर जल में नाव में खड़ा है, यदि वह किनारे की ओर चले तो नाव डैश।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेस्ट का, जल का अधिकतम घनत्व कहाँ पर होता है? नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। लोलक जिसे कि हम पेंडुलम बोलते हैं कि कालावधि यानी टाइम पीरियड किस पर निर्भर करता है? लोलक घड़ियां गर्मियों में क्यों सुस्त हो जाती हैं यानी स्लो हो जाती हैं? आंसर आपने कमेंट करके बताना है। एक व्यक्ति चलती रेलगाड़ी में इंजन की ओर मुंह करके बैठा है, वह एक सिक्का उछालता है तो जो उसके पीछे गिरता है तो रेलगाड़ी चल रही है। चार ऑप्शंस हैं आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं टेस्ट का। पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फर्मी वह मात्रक है जो व्यक्त करती है। चार ऑप्शंस हैं आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेस्ट का, प्रकाश वर्ष होता है। आंसर आपने कमेंट करके बताना है। यांत्रिक ऊर्जा की एसआई इकाई क्या होती है? नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। चंद्रमा की सतह से एक चट्टान को पृथ्वी पर लाया जाता है तब। आंसर आपने कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साबुन के बुलबुले का अंदर का दाब डैश। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई जहाज नदी से सागर में घुसता है तब डैश। आंसर आपने कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताप बढ़ने के साथ द्रव की श्यानता पर क्या फर्क पड़ता है? नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेस्ट का, स्थिति विज्ञान निम्न में से किससे संबंधित है? एक अंतरिक्ष यान जो चक्कर लगा रहा है से एक सेब छोड़ा जाता है तो वह डैश। लोहे की सुई पारे की सतह पर किस कारण से तैरती रहती है? मिट्टी का तेल पानी के ऊपर क्यों तैरता है? आंसर आपने कमेंट करके बताना है। किस प्रकार की विद्युत चुंबकीय तरंगों का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? आंसर आपने कमेंट करके बताना है। आसमान का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? वर्षा की बूंद गोलाकार क्यों होती है?
फ्रेंड्स मैंने आपको ये 28 क्वेश्चन करवाए, फिर 28 क्वेश्चन का मैंने आपको रिवीजन भी करवा दिया और उसके बाद इन सभी क्वेश्चन का टेस्ट भी ले लिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे। सबसे बेहतरीन तरीका था फ्रेंड्स जिस तरीके से मैंने आपको पढ़ाया, पहले मैंने आपको पढ़ाया है, फिर सभी क्वेश्चन का मैंने आपको रिवीजन करवाया है, उसके बाद सभी क्वेश्चन का टेस्ट भी ले लिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, कम से कम दस फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करिए। मैंने आपको बिल्कुल नॉन स्टॉप पढ़ाया, कोई फालतू का आपका टाइम वेस्ट नहीं किया, कोई प्रमोशन नहीं करी। बट फ्रेंड्स अब वीडियो खत्म हो चुकी है, लेकिन मैं आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। अगर आपने ये सभी क्वेश्चन बाद में पढ़ने हैं तो मेरे वेबसाइट पे जाके आप पढ़ सकते हो, W W W dot Ravi study I Q G K dot com मेरे वेबसाइट का नाम है। नया कर, नया चैनल भी मेरा आ गया हुआ है, current affairs by Ravi study I Q G K. पहले इस चैनल का नाम Ravi study I Q G K two point zero था, लेकिन हमने चेंज कर दिया है, current affairs by Ravi study I Q G K मेरे चैनल का नाम है। ब्लॉग चैनल भी है मेरा Ravi X Y Z blog, जिसे भी फ्रेंड्स प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए। दोनों चैनल को फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब करिए ताकि फ्रेंड्स आप और आपको भी और भी जो वीडियोस हमारी आती है उससे भी आपको हेल्प मिल सके। आप मुझसे टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो, Ravi study I Q G के नाम से है। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी है आपने फीडबैक ज़रूर देना है कमेंट करके। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.